स्वागत है आपका कमोडिटी राउंड अप में मैं हो नीर जोर आज बातचीत होगी सबसे पहले कच्छे तेल पर एक बार फिर से असी की तरफ उसने मात शुरू किया है क्या परिस्तितियां बन रही है कि कूड थोड़ा सा उपर जाता हुए दिख रहा है या फिर ये एक फ पर पर कई महीनों के लोज पचला गया है में स्टील में काफी गिरावट है तो क्या ये चीन का प्रेशर है या फिर एक ग्लोबल रिसेशन जैसा महाल बना इसलिए में प्रिशर देखने को बला है precious metal में सोना भी 70,000 के नीचे है अभी भी और एक bounce आया था लेकि उसके बाद वो फिर से टिक नहीं पा रहा है 70 के नीचे चल रहा है बहुत दिसके के rate cut की बाते चल रही है डॉलर वीक हो सकता है फिर भी सोने में अभी उतनी तीजी नहीं है इस पर भी बातचीत होगी साथ ही इनके चार्ट के टेक्निकल एनलिस निशांत कुमार और कुमर जी ग्रूप के डायक्टर रवीद दियोरा साथ ही चार्ट एंट्रेड के फाउंडर विकास पगड़िया आप सबका बहुत-बहुत सागत है लेकिन सबसे पहले कच्छे तेल पर बात की जानी चाहिए नरेंट जी से क्रूड एक बार फिर से ऊपर की तरफ थोड़ा सा रुजहान दिखा रहा है एक तो यह था कि आई एक रिपोर्ट के तरफ यूएस में डॉड़ाउन था तो थोड़ा सा उसकी वेज़े से हुआ लेकिन फिर भी ऐसा लग रहा है कि क्रूड थोड़ा सा उपर जाने की कोशिस कर रहा है क्या परिस्तितियां बदल रही हैं क्या देखिए अभी जो आप जिसका जिकर कर रहे हैं ट्रेंट का उसकी तो मुक्षित है दो कारण है एक तो वो लोग जन्होंने लॉड़ा सा उन्होंने चाइं़ कर रहे हैं भी तक इराण ने लॉड़ा समय लिया है तो ऐसा लगता है, ऐसा लगता है कि एरान करेगा तो जरूर कुछ, लेकि क्या वो होगा, क्या वो बहुत जबरदस्ट होगा, क्या उससे वार स्केलिट हो जाएगी, उसको लेकर के बाजार में तनाव है, लेकिन बाजार का एक बहुत बड़ा हिस्सा ही एमान के चल रहा है, कि चुंकि एरान ने इतना लंबा समय लिया है और हमास का नेता वो मारे गए थे एरान का नेता कोई नहीं था तो इसलिए जो है वो मैजर्ड रिस्पॉंस होगा मतर रिस्पॉंस होगा ऐसा होगा जिससे उनका आत्म सम्मान वो बरकरार रहे लेकिन पूरा युद में वो तब्दील हो जाए वो शायद नहीं चाहेगा तो लेकिन इसको लेकर के बाजार में थोड़ा सा जो है एक सस्पेंस असमंजस की इस्तिती बनी हुई है और ये आपको कीमत में रिफलेट कर रहे हैं लेकिन डिमान एंड सप्लाई में जिस तरह का डिमान को लेकर के काफी पैसिमिजम था बहुत मेरा शावाद था कि बढ़ेगी नहीं सप्लाई बढ़ रही है सप्लाई डिस्रप्शन तरह नहीं तो कहीं कीमत हैं ऐसा ना बहुत नीचे लड़क जाए अब उसको लेकर के बाजार थोड़ा आश्रस्त हो गया है कि डिमान जो है वो कम नहीं होने वाली और हो सकता है थोड़ी सी डिमान जो है वो बढ़े तो ये एक बहुत बड़ा कारण है जो कीमद में रिफलेक्ट कर रहा है और मेरा अपना मानना है कि आप डिमान सप्लाई जीयो पॉलिटिकल ये सब को मिला करके देखते हैं बसकेट में डाल के देखते है तो कीमत है असी के आशपास घूमनी यहीं हो सकता है कभी 75 हो जाए यह बहुत इसक Tina हो हुह auptाय को चार यह को टजाए ले Soo अब औसत निकालते हैं आने वाले चार पांच मेने के अंदर, वो असी के आसपास घुमनी है, तो यह वो कीमत है जिए पॉलिटिकल फैक्टर को भी अंदर ले रही है, और साथ साथ डिमांड को लेकर के भी इसको फैक्टरिल करके चल रही है, अब कोई बहुत बड़ा ट्रि रहे हैं और 85 या 88 या 90 भी छुझा है, तो बहुत जारा गबड़ा नहीं, तो क्या तरिजार यह एक्सपेक्टर नहीं है कि मामला थोड़ा ठंडा हो गया है खाड़ी में, और जो एक दर जैसा लग रहा है कि पतना इरान करेगा, क्या करेगा, हो सकता है ना भी करे, मंतरी थे, उनको वापिस लेके आ गए, वो सलाकार की रूप में और एक तरह से उनको पादेक्स टाइप का बना दिया है, तो कहीं न कहीं वो संकेत यह दे रहे हैं, कि वो लोगों से दुनिया से बाचीत करना चाहते हैं, और दूसी तरफ चीन का वहा इतना निवेश और इरान यूक्रेइन को, इरान रश्या को ड्रोंस भी दे रहा है, एमिनीशन भी दे रहा है, रूस नहीं चाहता कि इरान का ध्यान कहीं और बटे, और चाइना तो पैसे के पीछे चलता है, चाइना का यह है कि उनका इंवेस्टमेंट नी करब होना चाहिए, और ध्यान लेकिन वो एसकलेट हो जागा पूरे युद में ऐसा लगता नहीं है इधर बाइडन सामने बिल्कुल क्लियर कर दिया है इसराहिल को भई अभी तो छे मेने वही राजपती हैं तो आग युद्वत के बारे में ना सोचें बाद में क्या होगा वो ट्रम साब समा लें तो इसल से कोई चिंगारी डल जाती है और एसकलेट हो जाता है वो उसको एकदम अपना दरन्दाज नहीं कर सकते क्योंकि जहां बारूत होता है और तमाम सारी चिंगारी आसमान में घुम्री होती है दुर गटना की 20 अमामना बनी रहती है तो अगर उसको हटा दें आप तो मुझे लगता है कि कोई जादा परिशानी की बात नहीं है अब आजकल तो आप देखे नहीं सर पूरी दुनिया में चिंगारी लगाई रहें लोग बगर इस तरफ तो एक खत्रा बहुत बना हुआ है बना हुआ है तो अगर ये वाला सिच्वेशन थोड़ी अलग हटा है अगर हम पे और डिमांड में आए तो डिमांड भी लगता काफी सब्रेस है खास सवर पर चाईना की और से ने लिए चाईना से तो चाईना बहुत बड़ा बाजार है देल का और आपको पड़ा दुसरी पूरी दुनिया के सबसे बड़ा खरीतार भी चाईना होता है लेकिन अभी से दिमांड पड़ेगी ऐसा नहीं लगता और बाजार कहीं ना कि उसको फैक्टरिंड कर लिया है अगर चाइना में डिमांड घट जाती है और कोई सबस्टेंशिली घट जाती है मानले है वन पॉइंट टू मिलियन बैरल्स या वन पॉइंट फाइ मिलियन बैरल्स या आप अठ लाग वेड़े तब फिर बाजार में उसकी चिंता आपको कीमतें घटेंगी लेकिंड चाइना जो है उसके पास पेट्रो केमिकल और टेल को इंपोर्ट कररके बैचना पेट्रो केमिकल की शक्र में बैचना इन तीनों की केपेसिटी काफी है तो चाइना बाजार को य चला जा है तो मुझे अभी उसको लेकर बहुत जिंता नहीं हाला कि चीनी अर्थवस्पा जो है वो कहीं ज्यादा परेशानी में जितना के बाजार आंक रहा है जी सच ढोना की मुझकिल का में किया सचा ही क्या भी ऊसकारी देने के लिए अब चलते हैं के पास और विकास पधर पहले जुबंढ़े तो आप बताएitelGO क्या लग रहा है एक ruling में तो अगर कुछ इसमें पॉस्टिव निकल के आता है तो प्रूड में थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग यहां से दिख सकता है पॉस्टिव निकल के लिए पॉस्टिव निकल प्रॉफिट पर वोज्ट निकल के साथ आए नेक्स्ट विक में जो ओपक का रिपोर्ट आएगा इसमें डिमांड को लेकर काफी जो करिस्ती थे तो मुझे लग रहा है कि इसे आप से प्राइज निच्छे नहीं आ रहे हैं जब तक के स्थीति क्लियर नहीं होती जिसमें मुझे लग रहा है कि 6400 के स्ट्राइक आपको कॉल अप्शन लेकर ट्राइक करना है प्रोड में जो 100 के करिब चल रहे है बाय करें विदे श्रॉप सब्सक्राइब करेंगे करेंगे कच्छे तेल में सब्सक्राइब कर लिए अगर क्रूट की बात करूं तो 200 डिमा को इसने वीकली चैट पे रिडेस्ट किया है जहां पे 6020 के करिब का यह बॉटम बना कि वहां से रिवर्स किया है तो एक रेंज के अंदर प्रूड ही चल र और हाइर एंड पे 6550, 6600 एक रिष्टेंस का जोन दिख रहा है तो वैसे तो जो बायस है टिकनिकल चार्ट में बुलिस है तो कोई पे डिप अगर मिलता है 6320 के कई तो कुडल बें बाई का पोजिशन बनाना चीए 6210 का सब्स रखना चीए हाइर एंड पे 6550 एंड 6600 के टर अभी तो वैसे एक ठैर सगया है एक बहुत छोड़ी से रेंज में प्ले हो रहा है क्या करना है शूर्म लॉंग करना है शॉर्ट सोना आपने 200 दिमा को टेस्ट करके डेली चार्ट में 67700 के करीब रेटेस्ट करके भूमाया अभी सूने में जो है range जो अपने को देखने बिल रहा है 68500 से 70000 के करीब का range देखने मिल रहा है तो गोल में कोई भी बीडिप आता है तो 69000, 68700 गोल्ड में बाई की अपरजियनिक होजनी चाहिए एक श्टॉप लॉस रखना चाहिए 68,300 के करीब का हायर एंट पर टार्गेट जोंके 70,000, 70,200 तक के टार्गेट गोल्ड में देखने मिल सकते हैं रवीब भले इस समय थोला था लेल डेज हो लेकिन आगे आने वाले समय में तो बहुत अच्छी तेजी की उम्मीद है और जूलर से पुछत हो तो हमेशा कहते हैं कि दुकार के बाद लाइन लगी हुई है दाम होई खड़ा हुए है जरूर के लिए पॉस्टेव है एक लाइन लगी है और सस्ते दाम पर मिल रहा है तो आई थिंक के लिए पॉस्टेव आला कि फूट फोल्ड बढ़े है जो ड्यूटी कट हुई इस आप से काफी अची रिलिफ एक फिजिकल मार्केट को मिले और फेस्टिवीटी भी चालू है और अभी तक का इस्टोरिकल डेटा देखे तो दस में से आठ साल गोल्ड सितम बरें लॉगस्ट मीड से पॉस्टिव रहा है तो माई थिंक के वहां पे माइट भी केक अचा उचाल देखने को मिले एंड आइधिंक मीड़ सप्टेंबर फेड की पॉलिसी है जिसमें डि के बाद जो अभी मार्केट में थोड़ा कोशेस होता था अच्छे डेटा पर तो कल सही डेटा पर मार्केट ने सही रेक्शन दिया जो उसका इस्टोरिकल ट्रेंड रहा है इन बिट्विन रेटकर के एक्सपेक्टेशन बढ़ रहे है तो मुझे लग रहा है कि वहां पे सपोर्ट मिलना चाहिए जो मैंने इस्राइल की बात की वही फैक्टर है जिसे आप चाहिए थोड़ा सब्यूट ट्रेड है बट मुझे लग रहा है कि एक अच्छी बाइन की प्रोवाइड कर रहा है सिल्वर गोल्ड दोनों में बाइन की मौका लग रहा है मुझे गोल्ड को बाइकरें अराउंड सिफ 9400 स्टॉप लोग सिफ 9000 180 टार्गेट वोड़ बी 70,000 और सिल्वर को करन्ट रेट पर बाइकरें स्टॉप लगाए सेवंट 9700 का और 81,200 तरके टार्गेट देखने को मिल सकते हैं ओके सुने चांदी और कच्छे तेल पर यह रायक जाद रायक ख़िदारी के तरफ है छोटा से एक ब्रेक लेंगे इसके बाद बेस मिटल्स पर थोड़ी चर्चा करते हैं कि कॉपर एल्मुनियों मगरा में क्या चल रहा है ब्रेक के बाद और फिर से आपका कबरिटी राउंड अप में और अब बात करेंगे मिटल्स की जहां पे काफी नर्मी देखने के मल रही चाहिए वो कॉपर हो टिन हो जिंक हो इस सारे पास से शे महिने के लिशलेस तरों पे चलना है लेकिन किवल एक महिने का प्राइस अपडेट अगर आ नर्मी आ चुकी है, स्टील 11% गिर चुका है, आइरन ओर 9%, लेड 8%, अलुमिनियम 7%, टिन 12%, जिंक 9%, इस तरह की वीकनेस देखने को मिल रही एक समय साभी था कुछ मिले पहले कॉपर नियू हाईस की तरफ जाता हुआ दिख रहा था, क्या वज़ह है इन नर्मी की और क्यों लगाता नीचे आ रहे हैं, इस वाचीत करते हैं हमाई साथ हैं, इनके चार्ट के निशान कुमा, निशान जी नमस्कार, और ये बताइए ये इतनी नर्मी क्यों आ रही कॉपर में, अगर हम बात करें, मिये से अभी तक काफी करेक्शन देखनों को मिली है, जैसे आपने भ है कि काफी डिक्लाइन आया 15-20% अक्रॉस दोर अगर उससे पहले अगर हम इस साल पर लेकी बात करें, तो सब में बहुत अच्छी सेजी आई की, तो हम इस प्रेज में के महीने साथ काफी ओवर्वाट लेवल में पहुच गेते, तो अगर हम चार्ट पे देखें, तो काफ अच्छी ओवर्वाट जोन में सारे बेस मेटल, तो फोड़ा सा फुल बैक नाच्रल था, तो हाँ, उसमें साथी तोड़ा ज्यादा डिक्लाइन देखने को मिला है, तो वो पुड़ा चिंता की बात रही है, इंवेस्टर्स के लिए, ट्रेडर्स के लिए भी, तो मेरा मान तो बेस मेटल, तोड़ा सा करेक्शन जो हमने सी पहले बनती देखी थी चाइना में, तोड़े फेवरिबल होरे थे, रेट तोड़े रिदूस होरे थे, उसकी बज़े से सब्स्पोर्ट मिल रहा था, बट वो मार्केट ने डाजेस्ट किया और फे तोड़ा सा कुल बैक द अच्छा फंडमेंटल रीजन में मुझे यह भी समझना आप से किया जो रेट कट की संभावनाय बनने यूएस में उसका कोई असर होगा? यूएस भड़ानी की बात कर रहा है और दूसरी तरफ यपाइन बढ़ानी की बात कर रहा है तो इससे डॉलर इंडेक्स पे प्रेशर आनी की बिल्कुल समभावना है और अगर डॉलर इंडेक्स नीक होता है तो आप उससे मेंटल को अच्छा सब्सक्राइब बहुत बहुत शुक्रिया जोड़ने के लिए और बचा बताने के लिए रवी और विकास जी रवी जी बत सब्सक्राइब के लिए अप्टिमिजम वहां से है क्योंकि काफी अच्छे डीटा आने के उमिध है मुझे लग रहा है कि आज से लेके नेक्स जब चाइना के मैकर आएगे तब तक थोड़ा एक शॉट कवरिंग का मूड बेस में रहेगा मुझे लग रहेगा कि वैसे जो करेक्शन था या करेक्टिव मोड था वो शाइद अल्मोस्ट कटम हो चुका है और शाइद मार्केट से तंबर तक वीड भी नहीं करेगा पॉलिस आने के बाद मेंस के वहां पे ट्रेड बने मुझे लग रहे है कि अपने बॉटम के काफी करिब है तो करना चा टार्गेट वोड़ बी 790 जो सेकंड पिक रहेंगी वो है सिंग में भी काफे अची सपोर्ट दिख रहे हैं चाइना के रियल एस्टेट मार्केट के साथ काफे अच्छा कोर्रिलेशन है मुझे लग रहा है वहां भी बाउंस दिखना चाहिए 250-250 पे बाइं करें स्टॉप आज कमोडिटीज का टॉपर का अलग अलग कमोडिटीज का जिंक का भी कॉल भी दिनोंने और कच्छे तील का तरह जी बतारा है कि 75-80 की रेंज में घूमेगा असी सूपर जाए तो खुश होने जरूरत नहीं पिशतर नीचे जाए बहुत दुखी होने जरूरत नहीं है क् कि वह फिर से परिट के उसी रेंज के बीच में प्ले होगा अनलेस एन अन्टेल की कोई जियो परिटिकल तस्वीर बदल नजाय तो तक के लिए चलें चोड़ा से एक ब्रेक लेंगे यहां पर जब ब्रेक से वापस आएंगे तो आप फिर लाटेंगे एकुटी मार्केट और अब्रेक एगा फुचर इख्पर्स झाल झाल